नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में और दोस्तों आज की इस वीडियो में एक और महत्वपुन जानकरी हम लोग आप लोग के लिए लेकर आएं दोस्तों आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि पपीते के जूस में निबू का रस मिलाकर पीने से क्या फाइदे होते हैं इसका क्या अंजाम होता है जी यां दोस्तों, अगर आपको पपीता खाना अच्छा लगता है तो आपकी जानकारी के लिए बता दें पपीता स्वास्ति के लिए बहुत ज़्यदा फाइदे मन्फल होता है इसके नियमी सेवन से पाचन किरिया दुरुस्त बनती है या आखों के लिए बहुत ज़्यादा लापकारी मना जाता है पपीता खाने से चेरा चमकदार बनता है इसके सेवन से आप लंबे समय तक जवान नजर आ सकते हैं लेकिन दोस्तों क्या आपको पता है अगर पपीते पर निब्बू का रस छेड़क कर खाये जाए तो इससे क्या होगा जी हाँ आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं ऐसा करने से पपीता स्वास्त के लिए और भी ज़दा फाइरेमन बन जाएगा पपीते को आप बारी काट कर मिक्सी में पीसकर इसका जूस बना ले फिर आप इस जूस में एक चमच निब्बू का रस मिलाए और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले अब आप इस हेल्दी ड्रिंक को पीजिए इससे आपको बहुत फाइदा होगा चलिए जानते हैं दोस्तो पपीते के जूस में निब्बू का रस मिलाकर पीने से और भी क्या-क्या होते हैं दोस्तो अगर आखों की रोशनी को तेज करना चाहते हैं तो इस हेल्दी ड्रिंक को आपको जरूर पीना चाहिए कई बच्चों की छोटी उमर में ही आखे की रोशनी जो होती है वो कमजोर होती चली जाती है जिसकी चलते उन्हें कम उमर में ही चेश्मा लग जात इसे में पपीते और निब्बू का रस उनकी आँखों के लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मन रहता है। ज़्यादा तनाव महसुस कर रहे हैं तो तुरंत इस पपीते निब्बू के मिशन को जूस बना कर जरूर पिएं क्योंकि इस मिक्स्चर जूस को पीने से शरीर में विटामिन C की मातरा तुरंत बढ़ जाती है। प्रकार से वर्क करता है जिससे आर्टरी ब्लोक होने का खत्रा काफी कम हो जाता है। परिणाम सरूप आपको दिल से संबनित बिमारिया नहीं होती है या हेलरी ड्रिंक खुन के भाव को तेज बाना दिता है जिससे दिल की बिमारिया होने का खत्रा काफी जादा कम हो जाता है। गठ्या की बिमारी होने पर इस स्वास्त वर्दक पेक को पीने से काफी लाब मिलता है। इसके सेवन से गठिया में होने वाले दर्दों सूजन से रहात मिलती है जिससे आपको चलने फिडने में होने वाली तक्रीफ से काफी आराम मिलेगा। अगर आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली कमजोर है और आप बहुत जल्दी बिमार पढ़ जाते हैं तो आपको पपिते के रस में निब्बू का रस मिला कर पीना जरूर चाहिए। इससे बोडी की इम्मुनिटी मजबूत बनती है जिससे आपको कई सारी बिमारिया आसानी से हो पाती है। इसलिए इन बिमारियों से बचना जाते हैं तो पपिते के जूस में निब्बू का रस मिला कर पीना आपको जरूर चाहिए। निब्बू का रस मिला कर तुरंत पीना चाहिए। केने का मतलब यह है कि जब पपिते का जूस बनाए तो इसे तुरंत पी जाए और इसे श्टोर करके बिल्कुल भी ना रखे। क्यों? क्योंकि यह बाद में थक्के के रूप में जम जाता है। इसके अलावा इस्टोर करके रखने पर इसके गुड़ों में भी काफी जादा कमी आ जाती है। तो जब भी आप इसको ड्रिंक के रूप में पीना चाहें तो इसको हाथो हाथ बना कर ही पी लें। तो दोस्तों यह थे पपिते के जूस में निबु का रस मिलाकर पीने से होने वाले कुछ चमतकारी फाइदों के बारे में जानकारी उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले अगर आप लोग नहीं तो चेनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जोड़ दबाया है वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद